दोस्तो रोजाना गवर्रमेंट जोब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हैंसे सबस्क्राइब कीजिए और साथी साथ बेल आइकन को भी दबा ले दोस्तो एक बार फिर से माप के लिए SSC MTS 2023 की अपडेट लेके आ चुके हैं जीहां दोस्तो स्टाप सेलेक्शन कमिशन करमचारी चेन आयोक की ओर से निया विज्यापन जारी कर जगए है मल्टी टास्किंग स्टाप MTS पोस्ट के लिए 12,000 के लगबग यहां पर वेकेंसिज निकली है जून 2023 की ये बंपर भरती की अपडेट आ चुकी है दस्वी पास केंडिडेट इस भरती के लिए अपलाई कर सकते हैं मेट्रिक पास 10th क्लास पास केंडिडेट के लिए तुनहरा और बड़ा उसर निकला है इस वीडियो में आपको कम्पलीट जानकारी देंगे कि क्या यहां पर SSC MTS के लिए कैटिग्री वाइज और रिजन वाइज वैकेंसी निकली है क्यालिजिबिलीटी कराइटिरिया है एक्जाम पैटन सलेबस इसमें आपका क्या रहने वाला है कैसे आप इस भरती की ओफीशल नोडिफिकेशन की पीडियाप डाउनलोड कर सकते हो कैसे अपलाई कर सकते हो और कब से कब तक आप अपलाई ओनलाइन कर सकते हो स्टैब बैस टैब पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में अंतक इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी स्वालड आउट की ले रहोंगे तो चलिए दोस्तों बिना कोई वक्त कवाएं शुरू करते हैं यहाँ पर SSC MTS भरती 2023 की पूरी जानकारी जहां दोस्तों स्टाप, सेलेक्शन, कमिशन, करमचारी, चेन, आयोग SSC के इंतरगत ये भरती निकली है पोश्ट है यहाँ पर इसमें मल्टी टास्किंग श्टाप, नोन टेक्निकल, MTS और हवलदार की MTS के लिए यहाँ पर सबसे दिख वैकेंसी जाए 10,000 से दिखपद है और यहाँ पर टोटल वैकेंसी की बात की जाए तो 12,000 से अधिक वैकेंसी निकली है बात अगर important date की की जाए तो online आवेदन परकिर्याइस भरती के लिए 14 जून 2023 से सुरू होने जा रही है जून 2023 की ये बंपर भरती की update है last date online आवेदन करने की 14 जूलाई 2023 है एक महीने का टाई में आवेदन करने का 14 जून से 14 जूलाई तक आवेदन चलेंगे computer based examination की date एक से 29 सितंबर 2023 है यहाँ पर बात अगर इसमें sale ली detail की की जाए तो level first के इंतरगत परती महा के लिए sale ली provide की जाएगी दसवी pass candidate apply कर सकते है 18 से 25 और 27 वर साजु सीमा है fees general OBCIWS category के लिए 100 रुपे है SCST female या EX management को कोई भी fees जमान नहीं करनी होगी payment आप net banking, credit card, debit card और SBI bank चालान से कर सकते हो online या offline भी आप fees payment कर सकते हो selection criteria की अगर बात किजाए तो MTS post के लिए computer based examination के आधार पे selection होगा हवलदार post के लिए computer based examination के साथ में physical efficiency test, PTA और physical standard test, PST भी आपको देना होगा बात अगर यहाँ पर exam pattern डिटेल की की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो session first में numerical and mathematical ability के लिए 20 questions होंगे, 60 marks होंगे इसी तरह reasoning ability के लिए और problem solving के लिए आपर 20 questions होंगे, 60 maximum marks होंगे 45 minute का इसके लिए आपर time जया गया है इसी तरह session second में general awareness के लिए देख सकते हो 25 questions होंगे, 75 marks होंगे English language and comparisons के लिए आपर 25 questions, 75 marks होंगे total यहाँ पर 45 minute का इसके लिए भी time जया गया है तो दोस्तो apply आप इस भड़ती के लिए online कर सकते हो All India से apply कर सकते हो ssc.nice.inice की official government website है जिससे आप online आविदन कर सकते हो दोस्तो इसकी previous year की आप notification चेक आउट कर सकते हो जो यहाँ पर पिछले साल की notification है उसमें हाँ पर vacancies MTS के लिए 10,880 के लगबग थी हवलदार के लिए 539 के लगबग vacancies निकली थी तो यहाँ पर जो new notification जारी होगा उसमें अलग vacancies जारी की जाएगी इस PDF से आप eligibility criteria nationality citizenship check out कर सकते हो age limit यहाँ पर same रहेगी 18-25 वर्ष अब के वर्ष भी यहाँ पर SST को 5 साल की छूट मिलेगी OBC के लिए 3 साल की PWBD अनिज़ों के लिए 10 साल की PWBD OBC के लिए 13 साल की PWBD HST के लिए 15 साल की EXSman के लिए 3 साल की इसी तरह है अलग-अलग category के लिए age relaxation आपको दिया जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी details same रहेगी बस यहाँ पर date change हो जाएगी आविधन करने की जहां दोस्तों 14 जून से 14 जुलाई तक आप आविधन करोगे यहाँ पर PDF same रहने वाली है सभी details आपको same रहने वाली है जो 2022 में थी वही 2030 में रहेगी qualification की बात की जाएग तो matriculation examination यानि के 10 सुई class pass candidate date इस भरती के लिए apply कर सकते हैं साथ यसाथ out apply का procedure भी same रहने वाला है ssc.nisc.in portal से आप इस भरती के लिए online आविधन कर सकते हो 100 रुपे fees आपको जमा करना होगा female ssd को को कोई भी fees जमा नहीं करनी होगी online या offline आप fees payment कर सकते हो पूरी परकिरिया आपको दी गई है exam center की list भी यहाँ पर दी गई जो same रहने वाली है जो यहाँ पर all over India के इंतरगती exam center रहेंगे साथ यसाथ exam pattern आप यहाँ से भी check out कर सकते हो और इसमें आपको syllabus भी दिया गया है जो आप यहाँ से read out कर सकते वीडियो को पाउस करके जी हाँ दोस्तों यहाँ पर syllabus देख सकते हो computer based examination के लिए इसमें numerical and mathematical ability के लिए यह पूरा syllabus आप वीडियो को पाउस करके यहाँ से read out कर सकते हो साथ यसाथ दोस्तों यहाँ पर उसके बाद में reasoning ability और problem solving के लिए पूरा syllabus आप यहाँ से read out कर सकते हो वीडियो को पाउस करके साथ साथ general awareness और English language and comparison के लिए भी आप से आसे पूरा syllabus read out कर सकते हो तो दोस्तों ने आपको यहाँ पर syllabus भी दिखा दिया है इसके coding आप अपनी exam की तयारी कर सकते हो physical की बात की जाए तो जो यहाँ पर है हवलदार की post होगी उसके लिए physical criteria की अगर बात की जाए तो 1600 मिन्टर की race 15 मिनट में आपको complete करनी होगी जहां दोस्तों walking आपको यहाँ पर 1600 मिनटर 15 मिनट में complete करनी होगी और female को 1 किलो मिनटर 20 मिनट में complete करनी होगी तो दोस्ते हाँ पर यह physical efficiency test PT की आपको detail दी गई है PhD detail भी आप check out कर सकते हो जो physical standard test की detail है इसमें height 157.5 cm रहेगी male candidates के लिए यहाँ पर यह criteria है chest यहाँ पर 186 cm रहेगी बिना फुलाए फुलाने के बाद में 5 cm का अंतर होना आनिवारी है यानि के 81-86 cm यहाँ पर इसमें आपकी chest रहेगी बात अगर female के लिए यहाँ पर physical की की जाए तो 152 cm height रहेगी weight यहाँ पर 48 kg रहेगा इसके लिए chest required नहीं है female candidates के लिए तो दोस्तों यहाँ पर यह physical की complete detail भी आप check out कर सकते हो साथ यसाथ दोस्तों यहाँ पर आपको इस PDF को और scroll down करते वे complete detail check out कर लेनी होगी scroll down करते वे selection criteria से related detail आपको इसमें दे दी गई है साथ यसाथ out apply का पुरा procedure और important instructions दे गए है साथ यसाथ यहाँ पर पिछले साल की vacancies की information आपको PDF में दी गई है और यहाँ पर आविदन करने की पूरी परकिलिया दी गई है इसके coding आप आप online form फिल कर सकते हो 14 जोन से basic detail सबसे पहले आपको fill करनी होगी उसके बाद में यहाँ पर आपको basic detail fill करने के बाद medicinal and contact detail fill करनी होगी उसके बाद में declaration section में आपको checkbook करते हुए final submit कर देना होगा तो दोस्तों part second registration का भी यहाँ पर आपको section दिया गया है पहले आपको login करना होगा उसके बाद में आप देख सकते हैं आप फोटोग्राफ आपको 20 से 50 के भी के बीच में upload करना होगा JPG format में और इसी तरह signature यहाँ पर 10 से 20 के भी के बीच में आपको upload करना होगा यहाँ पर photograph signature और documents की size दी गए है कितने के भी में आप upload कर सकते हो यहाँ पर login करना होगा आपको दुबारा फिर से यहाँ पर अपने portal पर ssc.nse.in पर उसके बाद में instruction read out कर लेने है पूरी detail आपको यहाँ पर इसमें fill करनी होगी जो detail रह गई है उसके बाद में exam center आपको select कर लेने होगे उसके बाद में यहाँ पर आपको educational qualification detail इसमें भढ़ने होगी photograph और signature आपको upload करने होगी declaration section में आपको capture fill करने के बाद में pre check करना होगा और उसके बाद में finally form submit कर देना होगा दोस्तो इस PDF के end में आपको vacancies की information भी दी गई है जो 2022 में vacancies रही थी वो आप इस PDF के end से ही check out कर सकते हो जैसे scroll down करोगे तो यहाँ पर आपको इस PDF के end में vacancies की information दी गई है यहाँ पर आपको पूरी detail दी गई है तो जो इस वर्ष की vacancies की information रहेगी वो आपको इस साल की PDF में मिल जाएगी जो की 14 जुन को इस official portal पर upload की जाएगी तो दोस्तो इस भरती की official notification की PDF डाउनलोड करने के लिए और apply online करने के लिए आपको हमारी website int-sarkarinokri.in का link के नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारी page पर visit करके इस page के end में आप देख सकते हो important links का section दिया गया है official notification PDF लिंक पर आप जैसे ही किलिक करोगे तो इस भरती का official portal open हो जाएगा latest news का center यहां पर center में आपको section दिया गया है यही पर आपको 14 जुन को एक link प्रोवाइड करा जाएगा SSCMTS से related तो आप यहां से PDF डाउनलोड कर सकते हो और उसके बाद में आप apply कर सकते हो registration to apply online का link भी हमारे portal पर है इस link पर click करके आप यहां से registration करते हुए form fill कर सकते हो और अगर आपने पहले से registration करका है तो आपको login to apply online link पर click करना होगा और right side में login का जो section दिया गया यहां पर आपको username, registration number, password capture fill करना होगा और login करते हुए form fill करना होगा और अगर आपने यहां पर पहले से registration करका है और अपनी ID password भूल गए हो तो यहां पर forget password इस link पर click करके आप यहां से अपना password reset कर सकते हो new user register नो आप यहां से भी कर सकते हो तो दोस्तो याद रखिएगा 14 जून को ही online आविदन करने का link एक्टिवेट होगा और 14 जून को ही इसके official PDF अपलोड की जाएगी तभी से आप इसकी notification डाउनलोड कर सकते हो और तभी से आप online आविदन कर सकते हो 14 जूनाई तक आप इतन चलेंगे तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो इसे like और share जरूर करे साथ यसाथ दोस्तो गर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस पर हम डेली गावर्मेंट जोब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं